नमस्ते बच्चों, a very good morning to everyone, हाज हम लोग अनुचेद लेखन, अनुचेद लेखन पढ़ने वाले हैं और लिखने वाले हैं, अनुचेद लेखन, अनुचेद लेखन, अनुचेद लेखन means paragraph writing, topic है दिपावली, दिपावली, दिपावली इंदुओं का त्योहार है, दिपावली is a festival of Hindus, दिपावली बारत देश का एक सुंदर त्योहार है, दिपावली is a beautiful festival of India, दिपावली दिपों का त्योहार है, दिपावली is a festival of lights, यहा त्योहार पांच दिन तक मनाया जाता है, दिपावली इस festival is celebrated for five days, यहा त्योहार हर साल October या November में मनाया जाता है, इस festival is celebrated in October or November every year, इसी धिन स्री राम 14 साल का वन्वास पूरा करके आयोध्या वापस लवटे थे, इन दिपावली के दिन लोग नए कपडे पहनते हैं, पीपल वेर नूँ ड्रेस इन दिस दिन लोग पटाके जलाते हैं, पीपल fire a crackers in this day, इस दिन लोग अपने अपने घर में मिठाईया बनाते हैं, sweets preparation can be seen in every house on this day, दिपावली कुशियों का त्योहार है, दिपावली is a festival of happiness, बच्चों, इसको हमलो किसे पड़ेंगे, I will repeat again, carefully you listen, अचितरस सुनो, ज्ञान सुनो, दिपावली, दिपावली हिंदों का त्योहार है, दिपावली इंदों का त्योहार है, दिपावली is a festival of Hindus, दिपावली भारत देश का एक सुन्दर त्योहार है, दिपावली is a festival of India which is very beautiful, दिपावली दिपों का त्योहार है, दिपावली is a festival of lights, यहाथ योहार पांच दिन तग मनाया जाता है, इस festival is celebrated for five days, यहाथ योहार हर साल October या November में मनाया जाता है, इस festival is celebrated in October और November every year, इसी दिन Shri Ram, चाओदा साल का वन्वास फूरा करके, आयोधिया वापस लवटे थे, इन दिस देवनली Shri Ram returned to आयोधिया, दिपावली की दिन लोब नए कपडे पेंते है, पीपल वेर नुव द्रेस इन दिस देवी इस दिन लोब पटाकें जलाते है, इस दिन लोब अपने अपने घर में मिठाईयां बनाते है, sweet preparation can be seen in every house on this day, दिपावली कुशियों का तियोहारे, दिपावली is a festival of happiness, बच्चों इसको लिखने से पहले आप लोग पहला पेज में क्या करना है, दिपावली तियोहार का चित्र बनाना है, पहले आप लोग दिपावली तियोहार का चित्र बनाना है, उसके बाद अनुचेद लिखना शुरू करना है, तैंक यू बच्चों ये सारी चीज़े मैं आप लोगों को वाट्सप में बेज देता हूँ, आप लोग वहां से देकर क्या करना है, यह सारी चीज़ें लिखना है और अधा से कंप्लिक तरना है अधिस आल सेंट इन वाट्सअप जिस्ट यू कापी और फिनिश दी लास वेड थैंक यू बच्चों धन्यवाद